अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी mutton kofta curry की रेसिपी जिसको हम बनाने वाले हैं एकदम रिच ग्रेवी के साथ। आज से पहले आपने इस तरह के कोफ्ते नहीं खाए होंगे, इस तरह के टेस्ट के साथ बहुत टेस्टी बनते हैं। तो रेसिपी पसंद आए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर कोफ्ते बनाने के लिए 500 ग्राम कीमा लेना है। कीमे को पहले आप अच्छे से वॉश कर लीजिए, उसके बाद इसको अच्छे से निचोड़ कर एक छन्नी में रख रख दीजिए दो से तीन घंटे के लिए, जिससे कि इसका सारा पानी निकल जाए। अगर कोफ्त कीमे में पानी रह गया कोफ्ते टूटने के चांस रहते हैं। तो देखिए हमने कीमा साइड कर दिया। यहाँ पर हमने लिया है पाँच काजू, एक टीस्पून खसखस और चार टेबल स्पून भुने चने, और इसका हमें एक पाउडर बनाना है इस तरह से। अब ये देखिए हमने इसको साइड कर दिया। यहाँ पर हमने एक चॉपर ले लिया है, एक मुट्ठी हरे धनिया ऐड कर देना है, तीन हरी मिर्च और एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसको हमने रफली चॉप कर लिया है, और इसको हमें बारीक सा चॉप कर लेना है। ये देखिए इस तरह से हमने इसको चॉप कर लिया है। अगर हम डायरेक्ट कीमे के साथ ऐड करते तो ये इस तरह से चॉप नहीं होता। अब जो हमने कीमा रखा हुआ था ना वो ऐड कर देंगे, एक टीस्पून नमक और कुछ पाउडर मसाले। तो यहाँ पर आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर, तो ये चला जाएगा। और हमने जो चने का पाउडर बनाकर रखा हुआ था वो भी ऐड कर देंगे। और इसको हमने अब इसमें ऐड करना है। हमने देखिए तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे जिसको हमने गोल्डन फ्राई कर लिया है, और इसमें से हमने दो टेबल स्पून प्याज फ्राई किए हुए इसमें ऐड कर देने हैं और बाकी के हम बचा कर रखेंगे, बाद में इसका यूज़ होगा। अब इसको हमने फाइन चॉप कर लेना है, पीस लेना है। ये देखिए इस तरह से हमने इसको पीस लिया एकदम बारीक। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप इस पूरे प्रोसेस को मिक्सी जार में भी कर सकते हैं, या फिर कीमा पीस लें और बाकी सामान बारीक बारीक कट कर कर ऐड कर दें। अब देखिए इसके हमें कोफ्ते बना लेने हैं, जितने बड़े जैसे साइज़ के आप चाहें वैसे बना सकते हैं, छोटे या बड़े। तो यहाँ पर इस तरह से आप इसको हाथों से हथेलियों से दबाते जाएं और इसको गोल करते जाएं, जैसे कि हम लड्डू बनाते हैं वैसे ही बनाना है। तो यहाँ पर देखिए हमने कोफ्ते बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब इसको हम साइड कर देंगे। और यहाँ पर देखिए अब हमने एक मिक्सी जार ले लिया है, वही लिया है जिसमें हमने चने का पाउडर बनाया था। अब जो प्याज हमने बचा कर रखे हुए थे ना वो ऐड कर देंगे। इसी के साथ ही एक टीस्पून खसखस और पाँच काजू और तीन टेबल स्पून यहाँ पर हम दही ऐड करेंगे। अगर आपने अभी तक INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा जाएगा। एक टीस्पून यहाँ पर हम नारियल का पाउडर ऐड करेंगे और इसको एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। नारियल पाउडर आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, अगर पसंद नहीं कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। अब यहाँ पर देखिए हमने एक बोल ले लिया था, इसमें एक टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड कर दिया, वन फोर्थ कप पानी, और इसका हमें एक पेस्ट तैयार कर लेना है इस तरह से।
ये पेस्ट तैयार हो चुका है, इसको साइड कर देंगे। और यहाँ पर हमने एक पैन रख लिया है, इसमें ऑयल ऐड कर लिया है। वही ऑयल लिया है हमने जिसमें प्याज फ्राई कर कर रखे हुए थे। और ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, एकदम हाई हीटेड है। तो यहाँ पर हम कोफ्ते कोफ्तों को ड्रॉप कर देंगे। इनको करना है हमें फ्राई। तो यहाँ पर पहले एक साइड से कर लें एक मिनट के लिए, देख लें कितना टाइम लेते हैं। तो हाई फ्लेम पर इसको हमें फ्राई करना है। अगर आपका जो ऑयल का टेम्परेचर है अगर वो लो रह गया तो आपके कोफ्ते टूटने का चांस रहता है। तो यहाँ पर आप हाई फ्लेम पर कीजिएगा। तो देखिए हमने यहाँ पर कोफ्तों को फ्राई कर लिया है और बिल्कुल भी नहीं टूटे, एकदम परफेक्टली कुकड हुए हैं। और यहाँ पर देखिए जो ऑयल है ना वो हम कढ़ाई में ऐड करेंगे। हंड्रेड ग्राम ऑयल होगा। आप ऑयल की क्वांटिटी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। ऑयल गर्म हो चुका है तो हमने जो हल्दी का पेस्ट बनाकर रखा हुआ था ना वो ऐड कर देंगे। अब हल्दी को हमें बहुत अच्छे से हाई फ्लेम पर भूनना है, बहुत अच्छे से मतलब बहुत अच्छे से भूनिएगा जिसमें कि हल्दी का फ्लेवर ना आए और हल्दी बहुत अच्छे से भुन जाए। अब हल्दी भुन चुकी है तो यहाँ पर एक टेबल स्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है और इसको भी हमें अच्छे से भून लेना है। सभी चीज़ें अच्छे से भूनते जाएंगे तो हमारा जो मटन kofta curry है बहुत अच्छी बनेगी। अब एक तेज़पत्ता ऐड कर देना है, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, तीन हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, आधा टीस्पून काली मिर्च, वन फोर्थ जायफल, तीन लौंग। तो ये ऐड कर दिए हैं, मिक्स करेंगे अच्छे से। अगर आपको हमारे डिफरेंट स्टाइल kofta curry की रेसिपी चाहिए तो हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। दो टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून रेगुलर लाल मिर्च पाउडर। जितना तीखा आप खाना पसंद करते हैं उतना मिर्ची इसमें ऐड कर सकते हैं। कश्मीरी मिर्च सिर्फ कलर देती है और मिर्ची नहीं होती, उससे तीखापन नहीं आता। और हमने रेगुलर लाल मिर्च जो हम नॉर्मली घर में यूज़ करते हैं वो भी एक टीस्पून ऐड की है। अब एक टीस्पून नमक, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही करिएगा इसमें, जितना भी आप खाना पसंद करते हो। अब इसमें थोड़ा थोड़ा हम गर्म पानी ऐड करते जाएंगे और मसाले को हमें अच्छी तरह से भून लेना है। गर्म पानी ऐड करेंगे जिससे कि हमारी जो करी का टेस्ट है बहुत अच्छा आएगा। अब इसको हमने भुनने के लिए छोड़ देना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो यहाँ पर बीच बीच में आप इसको स्टर भी करते रहिएगा ताकि मसाला बॉटम पर लगे ना, जले ना। तो देखिए मसाला यहाँ पर अच्छे से भुनने लगा है। और अब इसमें ऐड कर देना है हमने कोफ्ते जो फ्राई कर कर रखे हुए थे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक और सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है। और अपने फैमिली फ्रेंड फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर कर दीजिए जिससे कि जिसको इसकी ज़रूरत है इस रेसिपी की उसको मिल पाए। अब यहाँ पर देखिए हमने इसमें पानी ऐड कर दिया था दो कप और इसको हमने पकने के लिए छोड़ देना है पंद्रह मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह मिनट हो चुकी है लो टू मीडियम फ्लेम पर पकते हुए। अब इसको खोल लेते हैं। हमने गर्म पानी का यूज़ किया था।
और अच्छे से मिक्स कर लेना है। और देखिए जब इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा पानी रह जाए, ग्रेवी रह जाए, तभी इसी टाइम पर हमने इसमें ऐड कर देना है। जो हमने प्याज का पेस्ट बनाकर रखा हुआ था ना, दही प्याज का, वो ऐड कर देंगे। थोड़ा थोड़ा ग्रेवी रहना चाहिए, तभी उसी टाइम पर करना है हमें, क्योंकि हमने इसमें प्याज का पेस्ट अच्छे से भूनना है। बिल्कुल ड्राई मत कीजिएगा। अब इसको भूनना है हमें बहुत अच्छे से, तो हम इसको भूनेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। और बीच बीच में आप चलाते रहिए, क्योंकि प्याज है, काजू हैं, तो जलने का डर रहता है बॉटम पर लगने का। अब देखिए ऑयल सेपरेट हो चुका है, कोफ्ते बहुत अच्छे से भुनने पर आ चुके हैं। ये देख सकते हैं एकदम दानेदार सा हमारा जो मसाला है बनने लगा है। तो इस तरह से जब हम भूनेंगे तो बहुत टेस्टी बनेंगे कोफ्ते। अगर आपको हमारी बड़े की रेसिपी कोई भी चाहिए, बिरयानी, कोरमा, तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है। अब यहाँ पर हम करी के लिए, इसके शोरबे के लिए पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं डेढ़ कप पानी ऐड कर रही हूँ। टू फोर्टी एम एल का हमारा कप है, टू फोर्टी एम एल। तो यहाँ पर हमने डेढ़ कप पानी ऐड किया है। जितनी पतली ग्रेवी चाहते हैं या फिर जितनी गाढ़ी थिक ग्रेवी चाहते हैं वैसे आप रख सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी, जैसे भी आप रखना चाहें। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ कप पानी ऐड कर दिया कर दिया था, कवर कर देंगे और पाँच minute low to medium flame पर और पका लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पाँच मिनट और हो चुके हैं। तो बस हम यहाँ पर फ्लेम को बंद कर देंगे। इसमें आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमने अच्छे से इनको मिक्स कर लिया है। और अब इसमें हमने एक मुट्ठी हरे धनिया बारीक कट किया हुआ ऐड कर देना है। ये ऑप्शनल है, हरे धनिया आप चाहें तो डालें, क्योंकि ये रिच ग्रेवी है, हरे धनिया नहीं जाएगा, बट थोड़ा सा प्रेजेंटेबल लगे इसलिए मैंने इसमें हरे धनिया ऐड किया है। अब यहाँ पर सर्व कर लिया है और यहाँ पर दिखाना चाहूँगी मैं आपको तोड़कर कि किस तरह से ये बने हैं, कितने सॉफ्ट बने हैं, बिल्कुल भी हार्ड नहीं हुए हैं, नहीं टूटे हैं। ये देखिए अंदर से तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, क्योंकि मैंने नोट किया है इसमें हम फ्राई किए हुए प्याज जब कीमे के साथ पीसते हैं ना, तो हमारे जो कोफ्ते हैं वो एकदम सॉफ्ट बनते हैं और टेस्टी भी बनते हैं। तो जब इस तरह से किया मैंने तो हमारा जो रिज़ल्ट है बहुत अच्छा आया। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जब भी आप ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।